पुत्रदा बटा पवित्रा एकादशी व्रत कता. पुत्रदा एकादशी का महत्व. श्री युदिष्चिर कहने लगे की हे भगवान. ऐने श्रावन मा के कृष्ण पक्ष की कामिका एकादशी का सविस्तार वर्नन सुना. अब आप मुझे श्रावन शुकल एकादशी का क्या नाम है? वरत करने की विधी तथा इसका माहात में कृपा करके कहिए मदुसूदन कहने लगे कि इस एकादशी का नाम पुत्रदा एकादशी है इस एकादशी को पवित्रा एकादशी भी कहा जाता है पुत्रदा एकादशी वरत करने वाले विक्ति को पूजा के बाद श्रावन पुत्रदा एकादशी वरत की कथा जरूर सुननी चाहिए ऐसा करने से वरत पूर्ण होता है और मनो कामनाएं पूरी होती है अब आप शांती पूरवक इसकी कथा सुनिए इसके सुनने मातर से ही वाइपे यग्य का फल मिलता है पुत्रदा एकाद्शीवरत का था दौापर युक के आरंभ में महिश्मती नाम की एक नग्री थी जिसमें महीजित नाम का राजा राज्य करता था लेकिन पुत्रहीन होने के कारण राजा को राज्य सुखदायक नहीं लगता था उसका मानना था कि जिसके संतान नहो उसके लिए यह लोक और परलोक दोनों ही दू खदायक होते हैं पुत्रसुख की प्रापती के लिए राजा ने अनेक उपाय किये परंतु राजा को पुत्र की प्राप्ती नहीं हुई। सबको समान माना है। सज्जनों की सदा पूजा करता हूँ। इस प्रकार धर्म्युक्त राज्य करते हुए भी मेरे पुत्र नहीं है। उन्होंने एक अत्यंत वयोवरिद धर्म के ग्याता, बड़े तपस्वी, परमात्मा में मन लगाए हुए निराहार, जितेंद्रिय, जितात्मा, जित क्रोध, सनातन धर्म के गूर तत्वों को जानने वाले, समस्त शास्त्रों के ग्याता महात्मा लोमश मुनी को देखा, जि मेरा जन्म केवल दूसरों के उपकार के लिए हुआ है, इसमें संदेह मत करो। लोमश रिशी के ऐसे वचन सुनकर सब लोग बोले, हे महर्शे, आप हमारी बात जानने में ब्रह्मा से भी अधिक समर्थ हैं, अत्थ, आप हमारे इस संदेह को दूर कीजिए। महिश्मती पुरी का धर्मात्मा राजा महीजित प्रजा का पुत्र के समान पालन करता है, फिर भी वह पुत्रहीन होने के कारण दू, खी है, उन लोगों ने आगे कहा कि हम लोग उसकी प्रजा हैं, अत्थ, उसके दू, खसे हम भी दू, खी हैं, आपके दरशन से हमें उत्र होने का उपाय बतलाए। यह वारता सुनकर रिशी ने थोड़ी देर के लिए नेत्र बंद किये और राजा के पूर्व जन्म का वृत्तांत जानकर कहने लगे कि यह राजा पूर्व जन्म में एक निर्धन वैश्य था। निर्धन होने के कारण इसने कई बुरे कर्म क यह एक गाउ से दूसरे गाउ व्यापार करने जाया करता था। एक समय जेष्ट मास के शुकल पक्ष की द्वादशी के दिन मध्यान के समय वह जब की वह दो दिन से भूका प्यासा था, एक जलाशे पर जल पीने गया। उसी स्थान पर एक ततकाल की ब्याही हुई प्यास इसी गो को जल पीते हुए हटाने के कारण पुत्रवियोग का दुख खसहना पड़ रहा है। ऐसा सुनकर सब लोग कहने लगे कि हे रिशी। शास्त्रों में पापों का प्रायश्चित भी लिखा है। अत जिस प्रकार राजा का यह पाप नश्ट हो जाए, आप ऐसा उप लोमश मुनी कहने लगे कि श्रावन शुकल पक्ष की एकादशी को जिसे पुत्रदा एकादशी भी कहते हैं, तुम सब लोग वरत करो और रातरी को जागरन करो तो इससे राजा का यह पूर्व जन्म का पाप अवश्य नश्ट हो जाएगा, साथ ही राजा को पुत्र की अ इसके पश्चाद द्वादशी के दिन इसके पुने का फल राजा को दिया गया, उस पुने के प्रभाव से रानी ने गर्भ धारन किया और प्रस्वकाल समाप्त होने पर उसके एक बड़ा तेजस्वी पुत्र उत्पन हुआ, इसलिए है राजन, इस श्रावन शुकल एका प्रस्वापों से मुक्त हो जाता है और इस लोक में संतान सुक भोग कर परलोक में स्वर्ग को प्राप्त होता है, जै श्री हरी